जय हिंद। Pak Media की लेटेस्ट वीडियोज देखने के लिए Dk Yadav news को सब्सक्राइब कर साथ ही बेल आइकॉन दबाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ना पसंद आए डिसलाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, जय भारत।
क्योंकि टेक्नोलॉजी की दुनिया में सब कुछ मुमकिन है। अगर नहीं मुमकिन तो आज के तरक्की याफ्ता दौर में किसी मुल्क का ऐसा वजीर आजम मुमकिन नहीं जिसको किसी तकरीब की सरबराही थमा दी जाए और वो उस तकरीब के हाजरीन को अपनी बहती नली से अक अक करने पर मजबूर कर दे।
जो maryyam Nawaz साहिबा ने फैसले के बाद जो खुशियाँ मनाई वो वाकई दीदनी थी। वज़ीर आज़म चचा शहबाज शरीफ साहब से लिपट लिपट कर खुशियाँ मनाई, मिठाइयाँ खिलाई। आज तो जैसे कहने कि गोया ईद हो गई।
हो गए हैं और इमरान खान साहब की कॉल से पहले, जो कि मुतवक्को है, यानी वो कोई सरप्राइज दे सकते हैं।
हम्म।
नंबर पे मैं आना चाहूंगा कि इमरान खान साहब एक तरफ वो अदलिया के वो बिल्कुल अब मिन्नतों तरलों पे आ चुके हैं कि ज़ेबा, मैडम ज़ेबा जो कि जज हैं उनके कोर्ट में जाना सिंबलाइज, क्योंकि उनके केसेस में
ये सिर्फ पाकिस्तान में ही मुमकिन है। आप बेशक टेक्नोलॉजी की तरक्की से हैरान हो या ना हो, मगर आप एक जोकर को मुल्क के सरबराह के तौर पर देखकर हैरान जरूर हो जाएंगे। जिस शख्स को नाक साफ करने की तमीज नहीं, उस शख्स को मुल्क की सरबराही थमा दी जाए तो फिर हैरत तो होगी। पार्लिमानी निजाम में मुल्क का वजीर आजम मुल्क का आईनी सरबराह होता है और अगर किसी मुल्क का सरबराह तकरीब के खिताब के दौरान इंतहाई थर्ड क्लास अंदाज में बहते नाक को साफ करे तो उस मुल्क का दुनिया भर में क्या इमेज जाता होगा। क्लिप देखें।
इसलिए कि मेरा ईमान है, मेरा ईमान है।
वज़ारत उज़्मा का जदीद ओहदा बरतानिया में तख्लीक किया गया। लफ्ज़ वज़ीर आज़म का इस्तेमाल पहली मरतबा सोलह सौ चौबीस में कार्डिनल रिशेल्यू ने किया, जब इन्होंने शाही काउंसिल के सरबराह को वज़ीर आज़म फ्रांस का नाम दिया। पाकिस्तान के आइन में सदर और वज़ीर आज़म दोनों का जिक्र किया गया है। पार्लिमानी निज़ाम में वज़ीर आज़म ही इंतजामी उमूर का सरबराह होता है और वो मुल्क चलाता है, जबकि सदर का ओहदा सिर्फ अलामती होता है। इतने बड़े ओहदे पर मुतय्यन शख्स अपने मुल्क की इज्जत और वकार का मुहाफिज होता है। इस मुल्क के सरबराह के कंधों पर भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो मुल्क की इज्जत और वकार को नुकसान ना पहुंचने दे और ना खुद पहुंचाए। कहते हैं जैसा हुक्मरान वैसी अवाम। पता नहीं ये मकूला पाकिस्तान आकर फेल क्यों हो जाता है या फिर इस कौम के साथ तारीखी नाइंसाफी की जा रही है। इसके ऊपर एक ऐसा हुक्मरान मुसल्लत कर दिया गया है जिसे नाक साफ करनी नहीं आती, या फिर इस कौम के साथ जानबूझकर ये मजाक किया गया है। मिस्टर क्राइम मिनिस्टर ने इस कौम को हर मौके और हर जगह पर शर्मिंदा करने का पक्का प्रोग्राम बनाया हुआ है। मौसम बदल रहा है, हर दूसरा इंसान फ्लू का शिकार है। वजीर आजम भी इंसान है, किसी भी इंसान की तरह नजला जुकाम हो जाना मामूली बात है, मगर सरबराह के अंदर इतनी तमीज तो होनी चाहिए कि ऐसी सिचुएशन को हैंडल कैसे करना है। अगर किसी और मुल्क का सरबराह होता और इसे ये मसला दरपेश आ जाता तो पहले तो इसके हाथ में रुमाल होता या फिर किसी अच्छी कंपनी का टिश्यू तो जरूर होता, और अगर इसके पास कुछ ना भी होता तो वो कम से कम खिताब के दौरान रुकता और अपने किसी सेक्रेटरी वगैरह से टिश्यू मांगता।
टिशू ऐसी कोई नायाब चीज तो है नहीं जो सिरे से दस्तयाब ना होती। क्राइम मिनिस्टर की चूहे रंग की वर्दी क्या पेचकस डालने के लिए है? वैसे हमारे क्राइम मिनिस्टर को सिर्फ और सिर्फ एक काम में महारत हासिल है और वो काम है अपने ऊपर साबित शुदा करप्शन के केसेस का खात्मा। इसके लिए पूरे मुल्क का
maryyam बीबी को जो लोग ड्रामा क्वीन करार देते हैं, मैं आज उन लोगों से इत्तेफाक करूंगी। क्या अदाकारी की है, क्या पिक्चराइजेशन हुई है, क्या कह लें कि सिनेमैटिक फोटोग्राफी हुई है। आप हर वीडियो में एंगल्स देखिएगा कि कैमरामैन को एग्जैक्टली पता था कि कहाँ खड़ा होना है और तमाम अदाकारों को भी पता था कि कैमरा कहाँ है और इसी हिसाब से वो अपने आप को एडजस्ट भी करते रहे। क्या शानदार फिल्म पेश की। बाकी काफ़ी अरसे के बाद मुस्लिम लीग नून की जानिब से कह लें कि कोई ढंग की प्रोडक्शन सामने आई है। रखा होगा ना, और पप्पू पास हो गया। एग्जैक्टली जब पप्पू पास होता है तो खुशी जो होती है ना उसको कोई ठिकाना नहीं होता। कह लें कि वो ख़ानदान का ऐसा निकम्मा बच्चा होता है जिससे ख़ानदान को ख़ानदान को कोई उम्मीद नहीं होती, उन्हें लगता ही नहीं है कि पास भी होगा, और वो जब पास हो जाए तो फिर ज़ाहिर बात है ख़ानदान में जिस तरह की खुशी मनाई जाती है वो देखने से ताल्लुक़ रखती है, दीदनी होती है, वही मनाजिर आज देखने को मिले हैं। maryyam बीबी का छः साल से अटका जो पेपर है क्लियर हो गया। लंदन में बाबूजी को फ़ोन करके ख़बर दी, चचा ने मिठाई का टोकरा तैयार करके रखा हुआ था, सब में मिठाइयाँ तकसीम हुई। maryyam बीबी भी कमाल की खातून है, अपने सामने तमाम सहाफ़ियों को जमा किया, सबके माइक तैयार करवाए और झट से फ़ोन निकाल कर अब्बा जी से बात कर डाली। तमाम कॉल कैमरों में रिकॉर्ड हुई। क्या टाइमिंग है, क्या एंगल है, क्या डायलॉग्स हैं। ये फिल्म तो मेरे ख्याल से बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड बिजनेस करेगी।
कानून दाव पर लगाना पड़ जाए या कानून की ऐसी की तैसी फेर देनी हो, शरीफ खानदान और शहबाज शरीफ से कोई नहीं जीत सकता। इनकी भतीजी इस सिलसिले में इनसे भी चार हाथ आगे है। पटवारी कहते हैं कि ये इल्जाम गलत है कि ट्रस्ट डीड तैयारी के वक्त कैलिब्री फॉन्ट दस्तयाब नहीं था। बाढ़ में जाए माइक्रोसॉफ्ट। अगर मरियम नवाज ये कहे कि इसने उन्नीस सौ तिरानवे में फोर जी इस्तेमाल किया था, दो हजार में फेसबुक पर अपना पहला अकाउंट बनाया था या फिर दो हजार पाँच में आईफोन थर्टी प्रो मैक्स लिया था, तो हमारी क्या मजाल के इनकार कर जाए। बादशाह सलामत और इसकी सुपुत्री जो कहती है वही दुरुस्त है। दिन को रात और रात को दिन कहने वाला मुहावरा तो अब पुराना हो गया है। मरियम नानी अगर कहे कि वो परों पर उड़ सकती है तो हम ये भी मान लेंगे। ऑडियो लीक से कुछ साबित होता हो या ना होता हो, मगर एक बात जरूर साबित होती है, वो ये कि दोनों चचा भतीजी इन कैमरा सेशन हर वक्त साजिशों में मसरूफ रहते हैं, हर वक्त जोड़ तोड़ करते रहते हैं। कैसे इस्टेब्लिशमेंट को अपने हक में इस्तेमाल करना है, कैसे इमरान खान के बयानियों को झूठ साबित करना है। मरियम नानी के ट्वीट्स देखकर ऐसा लगता है मोहल्ले की कोई पुवाड़न नानी अपने किसी मुखालिफ को ताने दे रही है। वैसे तो इसके ट्वीट से इसकी तालीम का बखूबी अंदाजा होता है। मरियम नानी की ट्वीट्स में इस्तेमाल हुई जुबान और गुफ्तगू का अंदाज बताता है कि माशाअल्लाह शऊर और अकल छूकर नहीं गुजरी। ये खुद को इमरान खान का मुकाबिल साबित करने की कोशिश करते हैं। नकल इमरान खान की करनी है, मगर इमरान खान को तो आज तक हमने कभी कोई घटिया ट्वीट करते नहीं देखा।
नानी का हाल उस लड़ाका औरत जैसा है जिसके पास दलाइल खत्म हो जाएं और काबिलियत में किसी का मुकाबला ना कर पाए तो तानों और बददुआओं पर उतर आती है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर दुनिया भर के लोग इस्तेमाल करते हैं। आपका लिखा एक पैगाम दुनिया भर में जाता है, मगर अपने सियासी मुखालफिन को नीचा दिखाने के लिए आप जिस तरह तहजीब से गिरी हुई जुबान इस्तेमाल करती हैं, इससे दुनिया को इसके कैलिपर का अंदाजा भी बहुत अच्छे से हो जाता है। दूसरी तरफ जिसके मुकाबले के लिए ये मरती चली जा रही है, इसके तो ट्वीट की ग्रामर ही क्लासिकल होती है, जिसका तो किसी से मुकाबला ही नहीं है। वैसे इमरान खान ने हमें बहुत गलत बातों का आदी कर दिया है।
आगे कुछ केसेस उनकी डेटें आ रही हैं, उन्होंने उसके लिए ग्राउंड वर्क करना शुरू कर दिया है। तीसरा, उन्होंने जो खास कर कर आखिरी दफा अपनी एस्टेब्लिशमेंट के नर्व्स को टेस्ट किया है एडवर्ड कॉलेज में जो नारे लगवाए उन्होंने, और उसके बाद मैं समझता हूं कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट जो है उन्होंने भी डिसाइड अब कर लिया है कि हम इससे आगे नहीं जा सकते, हम इससे आगे बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। जो अब मेरे ख्याल में जो आखिरी मीटिंग्स हमारी बाजवा साहब की हुई हैं अपने एस्टेब्लिशमेंट की, उन्होंने अपना जो केस बयान किया है, मेरा जो मेरी इंफॉर्मेशन के हिसाब से all of the stakeholders of the establishment, they are on the same page with Bajwa Sahab. They are with the they are they have agreed कि enough is enough, इससे आगे हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। और मेरे ख्याल में करना चाहिए भी नहीं, क्योंकि इस वक्त मैं आपको हमेशा ये बताता हूं कि ये एक गोल्डन रूल है, एक प्रिंसिपल एस्टेब्लिश किया गया था since Roman since Roman Roman civilization, since the Greek period, कि जब भी कौमें तबाह होती हैं उनको अपने हिफाजत करने वाले इदारों के खिलाफ कर दिया जाता है, जिसको इमरान खान साहब ने बड़ी खूबसूरती के साथ किया है। और मेरा ख्याल में इससे आगे अब state of Pakistan is at the stake right now, और अगर आज भी हमारे एस्टेब्लिशमेंट ये डिसीजन नहीं लेती तो then it will be too late. मेरे ख्याल में it's it's a very good step towards the right direction to to provide the stability. अब उसके आगे मैं अगले पॉइंट में बात करना चाहूंगा, जो बनी गाला के अंदर पैनिक ये है। एक तो कल तलाल चौधरी साहब ने एक स्टेटमेंट दी है कि ये जो जितनी भी वीडियो लीक्स हुई हैं ये वजीर आजम हाउस में नहीं हुई, उस उन दिनों में जिन दिनों का ये जिक्र किया गया ये बनी गाला के अंदर मीटिंग्स थी। और उसके वही इन्हीं इसी तनाजर से अगर देखा जाए तो इस वक्त बनी गाला के अंदर जो है वो पैनिक है। और आजकल जो हमारे मेकियावली नियाजी साहब हैं, उनके जो असिस्टेंट हैं आजकल शिबली फराज साहब, उन्होंने फरमान जारी किया है कि आइंदा कोई भी जो है वो बंदा सेल फोन लेकर बनी गाला एंटर नहीं होगा। जिन लोगों को निशाने पे रखा गया है बिलखसूस, और उन, उन्होंने इस चीज को बड़ा माइंड किया है, वो हमारे पिछले प्राइम मिनिस्टर फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं, उनको भी कहा गया है कि फोन बाहर छोड़कर आए। उनके बारे में तासर ये दिया जाता है पीटीआई के अंदर कि he is in communication on both sides.
यानी ये जो बात है ना कि मैं तारीख दूंगा तो उसके बाद लोग जमा होंगे, लोग जमा होने शुरू हो गए हैं और वो इमरान खान साहब सरप्राइज ये भी दे सकते हैं कि अगले बहत्तर घंटे में, अगले अड़तालीस घंटे में लोग जमा हो रहे हैं।
जी।
और बहुत बड़ी तादाद में लोग जमा हो रहे हैं। और ये बात मैं पहले भी कह चुका हूँ कि इस्लामाबाद और हर एक इल्म है इस बात का कि इस्लामाबाद का जो जोग्राफिया है, इमरान खान साहब ये जानते हैं कि इस्लामाबाद के चारों तरफ उनकी हुकूमतें हैं, यानी।
दोस्तों, पाकिस्तान का एक न एक कार्टून वज़ीर आज़म हमेशा रहता है। आपको याद होगा जिस तरह से शहबाज शरीफ ने एससीओ से लेकर यूएन तक अपनी बेइज्जती कराई थी, उसके बाद पाकिस्तान में भी शहबाज शरीफ कम नहीं है। पाकिस्तान में शहबाज शरीफ ने एक कॉन्फ्रेंस के दौरान जिस तरह से हाथ से नाक साफ करते हुए नजर आए, ये पाकिस्तान का सौभाग्य है कि पाकिस्तान के लिए इतने बढ़िया बढ़िया कार्टून वज़ीर आज़म मिलते हैं। एक तरफ इमरान खान भी शहबाज शरीफ से कम नहीं है, इमरान खान भी शहबाज शरीफ से चार कदम आगे है। इमरान खान इस वक्त मुल्क में इस्लामाबाद के धरने की कॉल देने की तैयारी कर रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तानी फ़ौज ने अब इमरान खान का साथ छोड़ दिया और इमरान खान पर गिरफ्तारी गिरफ्तारी की तलवार लटक चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान की कोर्ट ने इमरान खान के ख़िलाफ़ अरेस्ट वारंट जारी कर दिए हैं, जिससे इमरान खान कभी भी गिरफ़्तार हो सकता है। इससे पाकिस्तानी हुकूमत को थोड़ा बहुत रिलीफ मिलेगा, क्योंकि इमरान खान ने हुकूमत से निकलने के बाद जिस तरह से पाकिस्तान में तबाही मचाई थी, उससे पाकिस्तानी हुकूमत काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई थी। जब इमरान खान गिरफ़्तार होकर जेल में होगा तब हुकूमत को कुछ दिनों के लिए रिलीफ मिल सकती है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद।